हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग क्लास थर्ड हिंदी का एक और पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। इससे पहले हम ये कर चुके हैं, तो आप लोग पेपर सॉल्व करते रहिए। जुलाई के पंद्रह जुलाई से कहीं बहुत से स्कूल में स्टार्ट है, कोई बीस से है, कोई पच्चीस से है, आपके पेपर आने वाले हैं, तो आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप एग्जाम में लिख नहीं पाएंगे। तो देखिए, पहले आपको लिखना है नाम, यहाँ पे आपका सेक्शन, यहाँ पे दिनांक, वर्ग, ठीक है। हिंदी का पेपर है, नाम हिंदी में लिखिएगा, ओके। चलिए, पहले है पठन। तो पठन में हम लोग जैसा कि देखते हैं, अपठित गद्यांश एक दिया जाता है आप लोगों को, जिसके पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देना होते हैं। तो हम इस प्रश्नों के उत्तर को, जस्ट अ मिनट में कैमरा अपना साइड से कर दूं। हम एक गद्यांश पढ़ेंगे, उस गद्यांश के फिर प्रश्नों का उत्तर देंगे। पहले है, एक चिड़िया थी, उसने एक पोटली बना ली। अच्छा या बुरा जो भी उसके साथ होता, वह एक छोटा सा पत्थर उस पोटली में डाल देती। अब बताइए, आपको समझ में आया? एक चिड़िया थी, उसने एक पोटली बना ली। पोटली तो था जैसे कपड़े की कोई थैला बनाना, ठीक है, पोटली बना ली। अच्छा या बुरा उसके साथ कुछ भी होता, अच्छा होता तब भी वो एक पत्थर डालती, बुरा होता तब भी वो एक पत्थर डालती, ठीक है। तो इससे क्या होगा, पोटली तो जल्दी भर जाएगी। चलिए भाई, देखते हैं आगे क्या होता है। आ, कुछ ही दिनों में उसकी पोटली बहुत ही भारी हो गई। हो ही जाएगी, क्योंकि हर समय अगर अच्छा भी हो रहा है तब भी पत्थर डाल ली, बुरा भी हो रहा है तब भी पत्थर डाल ली, तो फिर भारी हो जाएगी, जिस कारण वह चिड़िया उड़ नहीं पा रही थी। अब ज्यादा वजन लेके चिड़िया तो नहीं उड़ पाएगी ना। कुछ और दिन बीतने पर उसका चलना फिरना भी मुश्किल हो गया। हम भी अगर पुरानी अप्रिय बातों को भूलकर भविष्य के पथ पर अग्रसर नहीं होंगे तो हम कभी वर्तमान का आनंद नहीं ले पाएंगे। अब इसका आपका इसमें गद्यांश में क्या शिक्षा मिली कि हमें कभी भी पुरानी बातों को पकड़कर नहीं बैठना चाहिए। नहीं कहिए नहीं इसने मुझसे ऐसे पहले लड़ाई की थी, अब मैं इसका फ्रेंड नहीं बनूंगा, गंदी बात। अरे पुरानी बातें भूल जाइए, भविष्य में कभी भी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे अगर आप पुरानी बातों को पकड़ के रखेंगे, ठीक है। हम कभी वर्तमान का आनंद नहीं ले पाएंगे। अब है हमारा पहला प्रश्न, चिड़िया पोटली में क्या डाल देती थी? तो चिड़िया पोटली में क्या डाल देती थी? तो हम यहाँ से नहीं निकालेंगे, एक चिड़िया थी, उसने एक पोटली बना ली, अच्छा या बुरा जो भी उसके साथ होता वह एक छोटा सा पत्थर उस पोटली में डाल देती। तो क्या डालती थी? पत्थर। जितना पूछा गया उतना ही लिखना है। चिड़िया पोटली में पत्थर डाल देती थी, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। चिड़िया उड़ क्यों नहीं पा रही थी? क्योंकि पोटली बहुत भारी हो गई थी। ये लिखा है, पोटली पोटली बहुत भारी हो गई थी। अब है अगला प्रश्न, कुछ और दिन बीतने पर क्या हुआ? तो कुछ और दिन बीतने पे क्या हुआ था? चलना फिरना भी मुश्किल हो गया था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे चिड़िया का चिड़िया का चलना फिरना भी, ये देखिए यहाँ पे लिखा है चलना फिरना भी मुश्किल मुश्किल हो गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, इस गद्यांश से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो क्या शिक्षा मिलती है इस गद्यांश से हमें? हमें कभी भी पुरानी बातों को पकड़कर नहीं रखना चाहिए। तो हम लिखेंगे अप्रिय बातों को, ठीक है, अप्रिय बातों को नहीं, सिर्फ अप्रिय बातों को। तो लिखेंगे अप्रिय बातों को, अप्रिय बातों को हमें भुला देना चाहिए, हमें भुला देना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। आनंद का छोटा भविष्य। तो इसमें तीन विलोम शब्द दिए, तीनों को हम लिखेंगे। आनंद का हमारा होगा दुख। अगर हम खुश होते हैं तो हमको दुख भी तो आता है, तो यहाँ पे होगा दुख। छोटा का बड़ा, भविष्य का भूत, भूतकाल। काल नहीं लिखना है, सिर्फ भूत लिखना है। अब है दूसरा पाठ, दूसरा हमारा वर्तमान, सॉरी लेखन। अब लेखन में हमें क्या करना है, निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला है, दो पैर वाले जीवों को क्या कहते हैं? तो दो पैर वाले जीवों को हमने उसमें जो कितने पैर हैं, कितने पैर में पढ़ा था कि दो पैर वाले जीवों को क्या बोलते थे? द्विपाद कहते हैं, दो द्विपाद कहते हैं। अगला है, कंगारू किस देश में पाया जाता है? तो देखिए हमने इस, इसी में पढ़ा था, उसी के नीचे था, एक बच्चे ने बताया था, क्या बताया था कि हमारी माँ ने उसे कंगा, हमारी माँ ने कंगारू के बारे में बताया, कंगारू ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, तो हमें भी वही लिखना है, ऑस्ट्रेलिया। चलिए लिखिए ऑस्ट्रेलिया।
ऑस, लिखने में बच्चों गलती मत करना, लिखने की थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना। ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। अगला है हरदम ऊंचा कौन चढ़ता है? तो ये धुआं। कौन उड़ता है? धुआं। ये सीखो कविता से है। आपने दूध और पानी से क्या सीखा? मिलना और मिलाना। मिलना और मिलाना। अगला है हमारा बर्तनी से। बर्तनी में है शब्द का सही रूप चुनकर उस पर गोला लगाइए। आपको कुछ शब्द दिए जाते हैं वर्तनी में, या तो इस तरह से लिख दिए जाते हैं, पूरे यहाँ पे एक शब्द लिख दिया, बीच में छोड़ दिया कि और कुछ शब्द दे देंगे कि इसको पूरा करो, ठीक है, या फिर इस तरह से गोला लगाने को देंगे। तो पहला है हमारा धूप। तो देखिए छोटे ऊ की मात्रा आई है, बड़े ऊ की, तो धूप बोल के देखिए तो बड़े ऊ की आ रही ना, धूप। पर्वत, पा र, तो रा पहले आ रहा है लेकिन पावर्त नहीं, ये वाला सही है, पर्वत। पूजा, पूजा में भी कौन सा है? बड़ा, पूजा, ओके। खूब, इसमें तो दोनों ही सही है, तो ये आपको ना एक इधर इसमें छोटे ऊ की होगी, ऐसे इस तरह से होगी, ठीक है। अगला है हमारा प्रभु। प्रभु कौन सा है? प्रभु, तो हमारा ये छोटे ऊ वाला सही है, प्रभु। सचमुच, सचमुच भी आपका सही होगा, छोटे ऊ वाला, ये वाला, ठीक है, इधर छोटे ऊ गई है हमारी ये बर्तनी हो गई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन आपके इसमें नहीं है, ये वाला है, ठीक है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द विकल्प में से खोजकर लिखिए। आपको ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की पॉइंट से। चार पैरों वालों को क्या बोलते हैं? चौपाया। चार भुजा वालों को चतुर्भुज। जहां पुस्तक संग्रहालय की जाती हो पुस्तकालय। दो पैर वालों को द्विपाद। आठ पैर वालों को अष्टपाद। पांच पैरों वालों को पंचपाद। ये क्वेश्चन की लिखने की प्रैक्टिस कीजिएगा इनकी, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा, इनमें गलती नहीं करने कि आपको वर्तनी में दिक्कत हो। अगला है हमारा सुलेख, फिर से सुलेख, ये तो सुलेख आता ही है क्योंकि ये पांच नंबर का होता है। अगर आप लोग अच्छी सी राइटिंग में करके आते हैं तो बच्चों को पूरे पांच नंबर दिए जाते हैं। आप लोग अच्छी अच्छी राइटिंग में लिखिएगा, मेरी जैसी राइटिंग में नहीं लिखिएगा ना, मैं तो मेरा तो पेन स्लिप होता है स्क्रीन पर, ठीक है। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पेपर के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.